नमस्कार बहुत स्वागत है आपका सुख दुख आता जाता रहता है लेकिन जब दुख कटे ही नहीं जब सुख का दरसन ना हो तब एक उमीद भी आपको सुकून दे जाता है चेहरे पर मुस्कुराहाट आ जाता है और वो उमीद की किरन कुछ संकेतों के माध्यम से मिलती ह कि अब दुख कटने वाला है अब सुख आने वाला है अब परिसानिया जाने वाली है तो वो सुख संकेत कौन से है वैसे तो मालक्शमी हमेशा ही अपने भक्तों पर किरपा बरसाती है जहां सुकून हो सांती हो जहां लोग परसनता से रहते हैं जहां किसी भी परिस्तिती म सब्सक्राइब को जान सकते हैं कि इस जीवन के कश्ट भरे पलों को अब सुकून की च्छाओं देगा एक उम्मीद की किरन देगा जो जीवन में खुदियां ही खोलेगाएं गोलेगा और दुख तकलीफ कर नामों निसान नहीं होगा। सुभ संकेत हमेशा ही बस ये समझ लें कि पॉजिटिविटी से आपको भरेगा। पहला संकेत तो ये है कि चेहरे पर मुस्कुराहट खुद बखुद आ जाना ये बताता है कि अब सुख आने वाला है। बे बजह समझ लें कि अब भागे बदलने वाला आखिर वह कौन से हैं तो चलिए समझते हैं सुरुवात से वैसे तो नारियल को हम समाजिक परंपरा में बहुत सुमानते हैं और आप उड़ते ही अगर आपको नारियल दिख जाए तो ये समझ लें कि आज के दिन जिस भी दिन दिख है दाहिने साइड इसका मतलब है आप जिस काम के लिए जा रहे हैं वहां धनलाब होगा अगर रात में आप सोते हैं और सपने में आप सफेद या फिर सुनहरे रंग का सांप अकसर देखते हैं तो ये भी भागी के दरवाजे खुलने का संकेत है यानि निकट भविस में आ इसका मतलब है तो इसका मतलब है कि अब जल्द ही आपके जीवन में धन आएंगा बहते पानी की तरह पहते वे कि सुबब-शुब उठते ही अगर दूद दही आप देखते हैं या घर से अपने बाहर निकला देखा दूद वाला जा रहा है रहा है इसका मतलब क्या हुआ यह अच्छी किसमत का संकेत है और लगातार कुछ दिनों तक अगर आप दूद्ध ही देखने लगे तो इसका मतलब है अब आपका समय अच्छा चलने वाला है तो समय का फायदा आपको उठाना है क्योंकि घर बैठे भागे साथ नहीं देता गन्ना अब जैसे एक है एक तो कोई सुमंगल परतीक चिन्न से जैसे लोग संख बजा रहे हैं मंदर में घंटी बज रहे हैं आरती हो रहे हैं पुझा पाठ हो रहे हैं यह भी भागे के प्रबल होने के संकेत है क्योंकि बहुत भागे वालों को ही ऐसी दोनी सुनाई देती है आप किसी बहुत जरूरी का से जा रहे हैं ओफिस के ब्यपार के और आस्ते में 16 रिंगार की वी कोई लड़की दुलहन नजर आ जाए ये भी भागे को प्रबल होने का संकेत माना जाता है वैसे तो चमगादर का घर में आना अच्छा नहीं है लेकिन अगर आपके घर में हैं तो तुरंद भगा दें तो अच्छा है वैसे बहुत सारे लोग कहते हैं चमगादर घर में बसेरा बना ले तो धनाने के संकेत है वैसे ये एक असूब असंकेत है इसलिए आपके घर में तो तुरंद रटाईए नहीं तो बरकत चली जाएगी जिन्दगी में हर किसी का कोई न कोई लकी डे होता है कही किसे भी आपको धन उस दिन मिली जाएगा और उस दिन का फाइदा आपको उठाना चाहिए क्योंकि उस दिन जितना आप हाड़ वर्क करेंगे उतना ही ज़्यादा धनाएगा प्रयास करते रहें अगर आपके उपर पक्छी बीट कर देता है तो यकिनना आप गुसा करते ह पर ये बहुत सुपसंकेत है इसका मतलब है अब जल्द ही आपका भाग का ताला खुलने वाला है मकड़े के जाले घर में होना बढ़िया नहीं होता लेकिन मकड़े के जाले में आपका नाम का पहला अक्छर दिखाई दे जाए तो एक अच्छा संकेत माना जाता है यानि उस दिन आपके लिए बहुत जीवन में अच्छा ही अच्छा होने वाला है। पुरी दुनिया जानती है कि टूटता वाता राज जीवन में खुजियां लेकर आता है। अगर आपको भी कभी टूटता वातारा मिल जाये तो अपनी विस जरूर बोल दें। एक से सवा महिने के अंदर विस पूरा हो जाता है। तो सोच समझ के मांगिएगा। कभी कभी हर बढ़ाहत में हम उल्टे कपड़े पहन लेते हैं। और जब फिर सिधा करते हैं कोई टोक देता है कि उल्टे पहने हो। इसका मतलब है कि सुख सम्रिद्धी अब बढ़ेगा। अब जीवन में सिर्फ खुजियां ही आएंगी। अब कभी कभी क्या होता है आप कहीं जा रहे हैं। आपको रास्ते में अच्छे चीची मिलने लगती है। जैसे कि चार पत्तियों वाला घास, गोड़े की नाल, सिक्का पड़ावा मिल जाए, संभाल कर उठा लें। यह भागे का इसारा मिल रहा है आपको। अगर आपके घर में रोज रुज कुत्ते आ रहे हैं। आकर कहीं बच्चे दे देते हैं। छट डूनते हैं रहने के लिए कोई कुतिया है, काभिन है, उसको बच्चा होने वाला है। तो इसका मतलब भी अच्छा होता है। इसका माना जाता है। अगर ऐसा आपको दिख जाए, मिल जाए, तो उस समय का आनन्द जरूर उठाईए, क्योंकि अब जल्द ही भागे का सितारा चमकेगा। अक्सर आपने देखा होगा कि बारिस भी और यह दूपी उग गया है। यह भी समझे अगर आपको ऐसा दिख जाए, तो निकड भविस्य में धन आने के संकेथ हैं यह, जल्द ही आपको कोई बड़ी खुस खबरी मिलेगी। कई बार देखिएगा कि जो पुरूस हैं धायने हाथ में खुजली होती है, यह भी धन आने के संकेथ माने जाते हैं। कच्छुआ को लोग भागे का प्रतीक मानते हैं और इसलिए अगर आपको कच्छुआ कहीं भी किसी भी रूप में दिख जाए, यानि कि औरिजिनल हो, संगमरमर का हो, कुझस्टल का हो, अच्छी खबर जरूर लाता है कच्छुआ। डॉल्फिन अगर इन डॉल्फिन का जोड़ा आपको कहीं से भी वैसे आप इस्टेचू लगा सकते हैं कैलेंडर लगा सकते हैं क्योंकि डॉल्फिन के जोड़े के जो पिक है उसके पीछे अगर आप मननत लिक्के रख दें तो मननत बहुत जल्द पूरी होती चाहे कैसी बहुत जाता है और बचाते जाता है वैसे तो आप हुसन के रूप में उपयोग होता है लेकिन अच्छे भागे का प्रतीक है मिल जाए तो छोड़ियेगा मत अपने घर में मोती जरूर रखें इसको कहते हैं जिंगूर जिंगूर का सोर अगर सुनाई दे आपके घर में घर में आ जाए तो इसका मतलब है अब आपको पीछे मुड़ने की आवा सकता नहीं क्योंकि अब सिर्फ खुसी आएंगी सिर्फ धन आएगा मालक्षमी अपने साथ जिंगूर को लेकर ही आती है उनको पहले बेशती है ज आप अपने आपको खुबसूरत महसूस करते हैं दिन बदिन आपको लगता है आपके भाग्यों देखा आप सोकर उठते हैं बहुत अच्छा फील करते हैं एकदम से अंदर से लगता है कुछ खुसी महसूस हो रही है यह खुसीयां किस चीज़ की है यह मालक्षमी के आगम अगर आपके घर में आके बच्चे दे दे और बिल्ली का जेल मिल जाए तो बड़े किसमत वाले हैं आप क्योंकि यह धन का पिटा रहा है संभाल कर रखिएगा सिंदूर में लपेट कर बार बार घर के दरवाजे पर गाय आने लगे बिना खाय मत जाने दीजिए अगर गा धनिया को पेड़ को देखर आप जान पाएंगे कि पूरा सल साल कितनी धनकी बारिस होगी अगर धनिया का पेड़ बहुत खुबसूरत हरा भरा मोटा ताजा है एकदम ग्रिन सा है इसका मतलब है खूब पैसा आएगा लेकिन पतला दूबला है ग्रिन पन तो है पर पतला ह इसका मतलब है ठीक है जैसे आप रहते हैं बिल्कुल वैसे मैनेज हो जाएगा लेकिन पीलापन हो तो थोड़ा सा ध्यान रखना होगा वैसे तो धनिया का पेर पूरे साल ही आप अपने एक गंबले को रखिए प्लास्टी का गंबला आता है छोटा सा भी ले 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 दो च सावन के महने में बिलू पत्र का पेड़ भी अपने हातों से लगा सकते हैं सिव होते हैं प्रसंद बिलू पत्र का पेड़ हमेशा घर के मुखे दर्वाजे के बाहर लगाना चाहिए और नियमित रूप से पुजा भी करते रहें दीपक जलाते रहें इसके नीचे यकिन मा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें सेर करें धन्यवाद